जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। राजनीति में अक्सर जो राजनेता होते हैं वो टिप्पणियां करने से बाज नहीं आते और टिप्पणियां करने के चक्कर में कुछ ऐसी टिप्पणी कर बैठते हैं जो कि किसी एक इंडिविजुअल के लिए काफ़ी ज़्यादा अशोभनीय हो सकती है। ऐसे में एक ट्रेंड चला था काफ़ी समय पहले जब लालू प्रसाद यादव ने ये कहा था कि भाई हम सड़कें जो हैं यहाँ की Hema Malini के गालों जैसी कर देंगे। अब लालू प्रसाद यादव अपने इसी अंदाज़ के लिए जाने जाते हैं, लेकिन क्योंकि उनका ये अंदाज़ काफ़ी ज़्यादा चल गया इसलिए काफ़ी सारे नेताओं ने उनको इसी चीज़ के कारण कॉपी करना शुरू कर दिया। लेकिन अब Shiv Sena के एक नेता ने इसी बात को कहकर बहुत बड़ा, मैं कहूँगा जो Social Media आउटरेज होता है ना, उससे पंगा मोल ले लिया, क्योंकि लोग अब उनकी लताड़ भी लगा रहे हैं और साथ ही साथ Hema Malini ने भी अब उनको ऐसा जवाब दे दिया है जो कि उनको मुंह बंद कराने के लिए काफ़ी होगा। अगर आप Social Media की दुनिया में सक्रिय रहने में थोड़ी सी भी दिलचस्पी रखते हैं तो कल आपने एक वीडियो तो ज़रूर देखा होगा जहां Shiv Sena नेता Gulabrao Patil अपने क्षेत्र की सड़कों की तुलना अभिनेत्री व bjp सांसद Hema Malini के गालों से करते हुए दिखाई दे रहे थे। पूरे दावे के साथ कह रहे थे कि अगर उनके क्षेत्र की सड़कें अभिनेत्री के गालों सरीखी नहीं हुई तो वो अभी इसी वक्त इस्तीफा दे देंगे। उन्होंने ये सब कुछ एक बैठक में कहा था जहां अन्य सांसद और विधायकों ने भी अपनी मौजूदगी दर्ज कराई थी। ये बैठक कुछ माह बाद महाराष्ट्र में नगर निगम चुनाव के संदर्भ में आयोजित की गई थी, जिसमें कई नेताओं ने अपनी मौजूदगी दर्ज कराई। वहीं Gulabrao Patil द्वारा दिए गए इस बयान के बाद सियासी पारा अपने चरम पर पहुंच गया। किसी ने उनके बयान की आलोचना करी तो किसी ने उनका समर्थन। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि खुद अभिनेत्री Hema Malini ने इसको लेकर आखिर क्या बयान दिया है और क्या प्रतिक्रिया दी है। Hema Malini ने Shiv Sena नेता और सांसद Gulabrao Patil के बयान पर कहा कि इस तरह की तुलना पहले भी की जा चुकी है। कई सालों पहले इसकी शुरुआत लालू प्रसाद यादव ने की थी, जिसके बाद कई लोग ऐसा करते नजर आ रहे हैं। लेकिन इस तरह की तुलना आम जनता करे तो ठीक है, पर कोई सांसद या विधायक पद पर विराजमान व्यक्ति इस तरह की तुलना करे तो बात थोड़ी सी तो लगती है और इसे उचित करार तो बिल्कुल भी नहीं दिया जा सकता। अभिनेत्री ने यह भी कहा कि एक सांसद को इस तरह का बयान देना शोभा नहीं देता। वहीं Gulabrao Patil के इस बयान पर Shiv Sena सांसद संजय राउत ने अपना बयान जारी करके कहा है कि अभिनेत्री के गालों की तुलना करना उनके लिए सम्मान की बात है। मतलब बचाव करने का ये भी इतना अच्छा तरीका है, आप ये भी समझें। इसे नेगेटिव रूप से नहीं देखा जा सकता। उन्होंने कहा कुछ साल पहले लालू प्रसाद यादव ने भी उनके गाल का उदाहरण दिया था, जिसमें उन्होंने Hema Malini के बारे में कहा था कि इसे अलग तरीके से देखने से बचा जाए। हम अभिनेत्री का बेहद ही सम्मान करते हैं। वहीं Shiv Sena सांसद के उक्त बयान पर नाराजगी जाहिर करते हुए इस पूरे माजरे को अपने संज्ञान में लिया था, जिसके बाद उन्होंने माफी मांग ली थी। इससे पहले राजस्थान के एक मंत्री ने Hema Malini का गालों का उदाहरण दिया था, लेकिन इस तरह के बयानों के बाद से लगातार ऐसे बयानों की बुद्धिमत्ता पर अक्सर सवाल उठाए जाते हैं कि भाई आखिरी जो सांसद हैं ये लोग किस प्रभाव में आकर, किस चीज़ के इन्फ्लुएंस में आकर ऐसे बयान दे देते हैं। मतलब ऑब्वियस ही बात है, आप किसी इंडिविजुअल के ऊपर ऐसा comment कर रहे हो, वो भी आज की डेट में जो कि Social Media की एज है, और कोई बात को फैलते या किसी बात को आउट ऑफ प्रपोर्शन जाते हैं तो मतलब बिल्कुल भी वक्त नहीं लगता। ऐसे में आपको ऐसी बातें कहने से क्यों बचना चाहिए, वो इसी तरह के इंसिडेंट हमको बताते हैं। मेरी इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। आप लोगों का क्या कहना है इस बारे में मुझे comment करके जरूर बताइएगा। जय हिंद, जय भारत।